नमस्ते फ्रेंड्स, Sparkle Kitchen में आप सबका स्वागत है। तो आज Sparkle Kitchen में हम बनाएंगे Veg Mayo Sandwich की रेसिपी, जो बहुत ही जूसी, क्रीमी और टेस्टी बनके तैयार होती है। तो चलिए हम रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे बारीक चॉप की हुई Patta gobi को ऐड करेंगे। अब हम बारीक चॉप किया हुआ capsicum ऐड कर देंगे और सब्जियों को आप कम ज़्यादा कर सकते हो, आप अपने पसंद के हिसाब से इसकी क्वांटिटी एडजस्ट कर सकते हो। यहाँ पे मैंने बारीक बारीक चॉप किया हुआ गाजर ले लिया है और बारीक चॉप किया हुआ प्याज ले लिया है और बारीक चॉप किया हुआ टमाटर ऐड करेंगे। आप सब्जियाँ अपने पसंद के हिसाब से ऐड कर सकते हो और इसमें से कम भी कर सकते हो और जितनी क्वांटिटी में जो सब्जी पसंद है वो ऐड कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने चिली flax लिए और हम एक टीस्पून जितने चिली flax ऐड करेंगे। अब हम इसमें mix herb ऐड करेंगे। अगर आपके पास mix herb नहीं है तो आप इसके प्लेस पे ओरेगानो भी ऐड कर सकते हो और आप अप, अपनी पसंद के हिसाब से जो भी सिजलिंग डालना चाहो वो डाल सकते हो। मैंने यहाँ पे बेसिक चीज़ें ली है। अब हम इसमें भुना हुआ एक चम्मच Jeera powder ऐड करेंगे और स्वाद अनुसार नमक। अब हम एक टीस्पून kali mirch powder ऐड करेंगे और सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें दो चम्मच mayonnaise ऐड करेंगे। फ्रेंड्स, आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें और मेरे चैनल पे अगर आप पहली बार आए हो तो इसे सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लेना और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि मेरी हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो देखिए, यहाँ पे थोड़ा mayonnaise कम लग रहा है तो हम वापस से इसमें दो चम्मच mayonnaise ऐड कर देंगे और हमें इसे स्मूथ और क्रीमी सा पेस्ट बना के तैयार करना है। तो हमारी स्टफिंग बहुत ही स्मूथ और क्रीमी होनी चाहिए। देखिए, हमें ऐसे स्टफिंग बना के तैयार करनी है। अब हम ब्रेड के स्लाइस को ले लेंगे। तो यहाँ पे मैंने चार ब्रेड की स्लाइस ली है। अगर आप चाहो तो इसके किनारे निकाल सकते हो। अब हम इसमें ग्रीन चटनी लगा देंगे। एक तरफ हम ग्रीन चटनी लगाएंगे और एक तरफ हम केचप लगाएंगे। आपको अगर ग्रीन चटनी की रेसिपी चाहिए तो मैं डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक ऐड कर दूंगी। मेरे चैनल पे इस चटनी की रेसिपी है तो आप ज़रूर इसे चेक कर लेना। अब हम दूसरी तरफ केचप लगा देंगे। अगर आप स्पाइसी खाना चाहते हो तो आप ऊपर से शेज़वान चटनी भी ऐड कर सकते हो। यहाँ पे मैंने बच्चों के लिए बनाया है तो मैं बहुत ही सिंपल तरीके से इसे बना रही हूँ। सिर्फ केचप और चटनी लगा के फिर ये बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट बनके तैयार होती है। और हमें केचप अच्छे से लगाना है तो ही इसका टेस्ट अच्छा आएगा।
देखिए चारों तरफ हमने अच्छे से लगा दिया है। अब हम स्टफिंग ऐड कर देंगे और स्टफिंग की क्वांटिटी हमें थोड़ी ज़्यादा रखनी है तो ही हमारी इस Sandwich का टेस्ट आएगा। और हमारी ये स्टफिंग बहुत ही क्रीमी और जूसी बनके तैयार होती है, तो ये इसका खाने का मज़ा ही कुछ अलग है। तो आप इसे बना के ज़रूर ट्राई करना, आपको ज़रूर पसंद आएगा और ये बच्चों की तो फेवरेट ही बन जाएगी। तो देखिए यहाँ पे हमने दोनों Sandwich को बना के रेडी कर लिया है। तो अब हम ऊपर से बटर लगा देंगे। ये मेरा घर का बना हुआ बटर है तो मैं इसे लगा रही हूँ। अगर आपके पास बाज़ार का बटर है तो आप इसे भी लगा सकते हो। और ये घर के बने बटर की तो बात ही क्या कहें, बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट लगता है। ये थोड़ा ठंडा है लेकिन ये तवे पे जाके बहुत ही अच्छे से स्प्रेड हो जाएगा। और बटर की क्वांटिटी हमें थोड़ी ज़्यादा ही रखनी है तो ही हमारी Sandwich बहुत ही क्रंची और कुरकुरी बन के तैयार होगी। और ऊपर से भी हम इसमें बटर ऐड कर लगा देंगे। Sandwich में बटर का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है और इसे हमें दबा दबा के और पलट पलट के इसे जब तक इसमें गोल्डन क्रस्ट ना आ जाए तब तक हम इसे सेकेंगे। आप अपनी पसंद के हिसाब से जितना इसे क्रंची बनाना चाहो उतना बना सकते हो। तो देखिए हमारी Sandwich बनके रेडी है। तो हम, हम दूसरी Sandwich को सेक लेंगे और ऊपर से बटर लगा देंगे। और हमें Sandwich को दबा दबा के अच्छे से प्रेस करके इसे सेकना है ताकि ये बहुत ही अच्छी तरह से सीके और ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगे। तो देखिए यहाँ पे हमारी दोनों Sandwich बनके रेडी है। बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट ये Sandwich बनके तैयार होती है। तो आप इसे ज़रूर बना के ट्राई करना और आपके एक्सपीरियंस मेरे साथ ज़रूर शेयर करना। तो देखिए हमारी दोनों Sandwich बनके रेडी है। तो अब हम इसे काट के सर्विंग प्लेट में लगा लेंगे।
तो देखिए ये बहुत ही टेस्टी सी हमारी Sandwich बनके तैयार है। तो हम अब अब हम इसे सर्विंग प्लेट में लगा देंगे और इसे ग्रीन चटनी और टोमेटो केचप के साथ सर्व करेंगे। तो चलिए मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।